नमस्कार, सन्मार्ग लाइव में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ रेखा और हम बात करेंगे झारखंड की कुछ प्रतिष्ठित अखबारों की और जानेंगे कि किस अखबार ने किस खबर को प्रमुखता से उठाया है। और सबसे पहले बात करेंगे हम सन्मार्ग अखबार की और आपको बताएँगे कि सन्मार्ग ने अपने पहले पन्ने पे किस खबर को प्रमुखता से उठाया है। तो आपको बता दें कि सुधारगृह बन रहे कारागृह, अपराध की अंधी गलियों से ज्ञान की पगडंडी तक बंदियों की यात्रा। इस खबर को सन्मार्ग ने प्रमुखता से उठाया है, जिसने हत्या की वह शब्दों को दे रहा जीवन। आपको बता दें कि लीगल लाइब्रेरी भी होटवार जेल में शुरू किया गया है। राजधानी के होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में झालसा ने एक लीगल लाइब्रेरी की शुरुआत की है। इस लीगल लाइब्रेरी के माध्यम से बंदी लीगल ज्ञान अर्जित करते हैं। वह जान पाते हैं कि उन्हें क्या अधिकार है और वे जिस कांड में जेल में बंद है उसमें वह कैसी कानूनी लड़ाई लड़ सकते हैं। इस खबर को सन्मार्ग ने पहले पन्ने पे प्रमुखता से उठाया है। आप देख सकते हैं कि जो कैदी हैं वो ज्ञान अर्जित कर रहे हैं। कैदियों के लिए लाइब्रेरी की व्यवस्था की गई है होटवार जेल में। इसके साथ ही जिस खबर को पहले पन्ने पे जगह मिली है, आपको बता दें कि कश्मीर का दिल जीतने का मोदी मंत्र। प्रधानमंत्री मोदी ने कश्मीर से धारा 370 हटाने के बाद ये विश्वास दिलाया है कि कश्मीर के लोगों का भविष्य जो है वो सुधरेगा और उन्हें हर तरह की सुविधा दी जाएगी। प्रधानमंत्री मोदी ने दिया भरोसा, जल्द होगा चुनाव, बहाल होगी असेंबली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कश्मीर की जनता से वादा किया और उन्होंने कहा है कि जल्द कश्मीर में चुनाव होंगे और जल्द बहाल होगी असेंबली। इसके साथ ही प्रधानमंत्री मोदी ने जम्मू कश्मीर के विकास का प्लान भी बताया है और उन्हें उम्मीद दिलाई है कि जल्द कश्मीर में चुनाव होंगे और असेंबली होगी। इसके साथ ही जिस खबर को प्रमुखता दी गई है, आप देख सकते हैं 22 हत्यारों को उम्र कैद। आपको बता दें कि लोहरदगा के केरो में 17 अप्रैल 2016 को एक घटना घटी थी जिसमें अंधविश्वास के शक के आधार पर तीन लोगों को जिंदा जला दिया गया था और जिसमें 12 लोगों को उम्र कैद की सजा मिली है और इस खबर को सन्मार्ग ने पहले पन्ने पे उठाया है। आप देख सकते हैं। हम रुख करेंगे सन्मार्ग के दूसरे पन्ने का और देखेंगे कि सन्मार्ग अखबार ने अपने दूसरे पन्ने पे किस खबर को प्रमुखता से उठाया है। तो आपको हम बता दें कि सन्मार्ग अखबार ने दूसरे पन्ने पे जिस खबर को जगह दी है हाई टेंशन व ईईएफ सहित 25 फैक्ट्रियों की संपत्ति का मूल्यांकन अंतिम दौरे में। आपको बता दें कि झारखंड सरकार को जल्द सौंपी जाएगी इसकी रिपोर्ट। इसके साथ ही आपको बता दें कि अविभाजित बिहार के समय झारखंड क्षेत्र में Bihar state industrial development corporation, माफ कीजिएगा, कॉरपोरेशन के अधीन 25 इकाइयां चल रही थी। ये सारी फैक्ट्रियां संयुक्त बिहार के समय से ही बंद है, लेकिन झारखंड में होने के बावजूद भी ये 25 फैक्ट्रियों का जो स्वामित्व है वो पूरी तरह झारखंड सरकार को नहीं मिल सका है। और इस खबर को सन्मार्ग ने दूसरे पन्ने पे जगह दी है, आप देख सकते हैं। आपको बता दें कि फैक्ट्रियों का नहीं मिला है अभी तक स्वामित्व झारखंड सरकार को, जबकि ये फैक्ट्रियां जो हैं वो झारखंड में हैं, लेकिन अभी तक झारखंड सरकार को इसका स्वामित्व नहीं मिला है। इसके साथ ही जिस खबर को जगह मिली है सन्मार्ग के दूसरे पन्ने में, आप देख सकते हैं कि भाजपा कार्यालय में भाजपा के वरिष्ठ नेताओं ने विदेश मंत्री सुषमा स्वराज को याद कर उन्हें श्रद्धांजलि दी। मुख्यमंत्री रघुवर दास, सीपी सिंह और भाजपा के वरिष्ठ नेता देवदास आप्टे ने सुषमा स्वराज को श्रद्धांजलि दी। इस खबर को जगह मिली है सन्मार्ग के दूसरे पन्ने पे, आप साफ तौर पे देख सकते हैं। इसके साथ ही जिस खबर को जगह मिली है, उपराष्ट्रपति कल रांची में डीआईजी ने की सुरक्षा तैयारियों की समीक्षा। आपको बता दें कि उपराष्ट्रपति कल रांची दौरे पर आएंगे और इसको लेकर के डीआईजी ने सुरक्षा की तैयारियों की समीक्षा की और इस खबर को सन्मार्ग के दूसरे पन्ने पर जगह मिली है। आपको बता दें कि हरमू मैदान के अलग अगल बगल पार्किंग की ली जानकारी, ऊंची इमारतों से भी की जाएगी निगरानी। वेंकैया नायडू उपराष्ट्रपति, इनकी सुरक्षा को लेकर के जो तैयारियां हैं वो पूरी कर ली गई पूरी कर ली गई हैं और इसके साथ ही डीआईजी ने तैयारियों की समीक्षा की है। इस खबर को सन्मार्ग के दूसरे पन्ने पे जगह मिली है। हम रुख करेंगे हिंदुस्तान अखबार का और देखेंगे कि हिंदुस्तान ने किस खबर को प्रमुखता से उठाया है। तो आपको बता दें कि हिंदुस्तान ने जिस खबर को जगह दी है, कश्मीर को सारे हक देंगे मोदी। प्रधानमंत्री मोदी जी का बयान है। उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर के लोगों को भरोसा दिया है कि उन्हें सारे हक दिए जाएंगे। इसके साथ ही जम्मू कश्मीर में जल्द होगा चुनाव, विधानसभा चुनाव होंगे कश्मीर में जल्द, इसका भरोसा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिया है और इस खबर को हिंदुस्तान ने प्रमुखता से पहले पन्ने पे उठाया है। आप देख सकते हैं कई सारे वादे हैं जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घाटी के लोगों से किए हैं। 40 मिनट तक चला मोदी का संबोधन।
40 मिनट तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन चला और उन्होंने कई सारे वादे घाटी के लोगों से किए और इस खबर को प्रमुखता से हिंदुस्तान ने उठाया है। इसके साथ ही हिंदुस्तान के पहले पन्ने पर जिस खबर को जगह मिली है, प्रणब मुखर्जी समेत तीन को भारत रत्न। आप देख सकते हैं, गुरुवार को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी को भारत रत्न से सम्मानित किया और इस खबर को हिंदुस्तान ने पहले पन्ने पे जगह दी है। इसके साथ ही इस खबर के नीचे जिस खबर को जगह मिली है, इंसाफ मिला है। डायन बताकर तीन को ज़िंदा जलाने के मामले में 22 को उम्र कैद। तीन लोगों को अंधविश्वास के नाम पर ज़िंदा जला दिया गया था और इस खबर, इस मामले में 22 लोगों को उम्र कैद की सजा मिली है। लोहरदगा जिला और सत्र न्यायाधीश प्रथम गोपाल पांडे की अदालत ने गुरुवार को चीपो ठेका टोली में डायन बिसाही के फेर में हुए तिहरे हत्याकांड के 22 दोषियों को उम्र कैद की सजा दी है। बड़ी खबर है और इस खबर को हिंदुस्तान ने अपने पहले पन्ने पे जगह दी है। आप देख सकते हैं। हम रुख करेंगे दूसरे पन्ने का और देखेंगे कि दूसरे पन्ने में किस खबर को जगह मिली है। तो आपको बता दें कि हिंदुस्तान ने अपने दूसरे पन्ने पे जिस खबर को जगह दी है, वो खबर है, सूबे में निजी अस्पताल खोलने पर कई रियायतें। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री ने कहा, राज्य में किसी तरह की समस्या होने पर निवेशक सरकार को जानकारी दे, त्वरित समाधान भी होंगे। आपको बता दें कि गुरुवार को आयोजित हेल्थ केयर समिट में पत्रिका व विमोचन करते सीएम रघुवर दास, साथ में स्वास्थ्य मंत्री रामचंद्र चंद्रवंशी भी मौजूद हैं। और इसके साथ ही मुख्यमंत्री रघुवर दास ने कहा कि सूबे में निजी अस्पताल खोलने पर कई रियायतें। इस खबर को हिंदुस्तान ने दूसरे पन्ने पे जगह दी है। आप देख सकते हैं। इसके साथ ही जिस खबर को जगह मिली है, आप देख सकते हैं इस खबर के नीचे जिस खबर को जगह मिली है, बंद होंगे सात जिलों के चौंतीस स्कूल। आपको बता दें कि राज्य के सात जिलों के वैसे चौंतीस स्कूल जहां एक भी छात्र छात्रा नहीं है, उसे बंद किया जाएगा। इन स्कूलों को बंद करने के लिए राज्य सरकार ने संबंधित जिलों को निर्देश दे दिया है और इस खबर को हिंदुस्तान ने अपने दूसरे पन्ने पे जगह दी है, आप देख सकते हैं। इसके साथ ही आप देख सकते हैं जिस खबर को जगह मिली है, निर्मल महतो की चौंतीसवीं पुण्यतिथि पर उन्हें याद किया गया, उन्हें याद किया गया, उन्हें नमन किया गया और झामुमो ने निर्मल महतो के बत्तीसवें बलिदान दिवस पर उन्हें याद किया। इस मौके पर पूर्व मुख्यमंत्री और झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन ने जेल चौक स्थित शहीद निर्मल महतो की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया और उन्हें याद दिया और इस खबर को, खबर को हिंदुस्तान ने जगह दी है दूसरे पन्ने पे। हम रुख करेंगे अगले अखबार का और देखेंगे कि प्रभात खबर ने किस खबर को जगह दी है अपने पहले पन्ने पे, तो आपको हम बता दें कि प्रभात खबर ने जिस खबर को प्रमुखता से पहले पन्ने पे जगह दी है, गरीबों के लिए मोहल्ले में खुलेंगे अटल क्लिनिक। आपको बता दें कि शहरी मोहल्लों और झुग्गी इलाकों में गरीबों का स्वास्थ्य सुविधाएँ उपलब्ध कराने के लिए अटल क्लिनिक खोला जाएगा और इसकी शुरुआत पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की पहली पुण्यतिथि 16 अगस्त से होगी। 16 अगस्त को देश के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी की वाजपेयी की पुण्यतिथि है 16 अगस्त को, और उस दिन रघुवर दास ने ये कहा है कि गरीबों के लिए मोहल्लों में खुलेंगे अटल क्लिनिक, जिसका लाभ जो है मरीज उठा सकते हैं। और इस खबर को प्रभात खबर ने पहले पन्ने पर प्रमुखता से उठाया है। इसके साथ ही जिस खबर को जगह मिली है, आप देख सकते हैं, प्रणब मुखर्जी पूर्व राष्ट्रपति, नानाजी व हजारिका को भारत रत्न। आपको बता दें कि प्रणब मुखर्जी, नानाजी व हजारिका को भारत रत्न से सम्मानित किए हैं राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, और इस खबर को प्रभात खबर ने पहले पन्ने पे जगह दी है। इसके साथ ही इस खबर के नीचे जिस खबर को जगह मिली है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएम का राष्ट्र के नाम संबोधन, बोले तीन दशक में बावन हजार लोग मारे गए, 370 ने अलगाववाद, परिवारवाद और आतंकवाद के अलावा कुछ नहीं दिया। 370 हटाने के बाद पुनर्गठन की मांग करने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बताया कि 370 ने सिर्फ अलगाववाद, आतंकवाद और परिवारवाद के अलावा कुछ नहीं दिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्र को अपना संबोधन दिया और साथ ही ये विश्वास दिलाया कश्मीर के लोगों को कि आने वाले समय में कश्मीर की जो हालत है वो सुधरेगी। इसके साथ ही कश्मीर में जल्द होंगे विधानसभा चुनाव, इसकी जानकारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दी और इस खबर को जगह मिली है प्रभात खबर के पहले पन्ने पे। हम रुख करेंगे अगली पन्ने का और देखेंगे कि प्रभात खबर ने अपने दूसरे पन्ने पे किस खबर को जगह दी है। तो आपको बता दें कि पैदल चलने वालों को मिला फुटपाथ, सर, सर्जना चौक से अल्बर्ट एक्का चौक तक लागू हुई नई व्यवस्था। जी हाँ, नई व्यवस्था के तहत 20 फीट सड़क छोड़कर शेष हिस्से में बैरिकेडिंग कर बनाया गया फुटपाथ। ट्रायल में चिन्हित की गई समस्याएं, सड़क किनारे खड़े दो पहिया वाहनों व ई रिक्शा से हुई परेशानी। आप देख सकते हैं इस खबर को प्रभात खबर ने दूसरे पन्ने पे जगह दी है। सफल रहा प्रयोग तो पूरे मेन रोड में लागू की जाएगी ऐसी ही व्यवस्था। आपको बता दें कि नगर निगम की ओर से गुरुवार रात फुटपाथ के सौंदर्यीकरण का कार्य शुरू हो गया है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं। और अगर अगर ये योजना सफल रहती है तो पूरे मेन रोड में ये व्यवस्था लागू की जाएगी। पैदल चलने वालों को मिला फुटपाथ, बड़ी खबर है ये। और प्रभात खबर ने दूसरे पन्ने पे इस खबर को जगह दी है।
आप देख सकते हैं। हम रुख करेंगे अगली अखबार का और देखेंगे कि जागरण ने किस खबर को प्रमुखता से उठाया है। तो आपको बता दें कि जागरण ने अपने पहले पन्ने पे जिस खबर को प्रमुखता से उठाया है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख को मिलेगा सुनहरा भविष्य। बड़ी खबर है, प्रमुख खबर है और जागरण ने पहले पन्ने पे प्रमुखता से उठाया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश को संबोधन में कहा है कि जल्द होंगे कश्मीर में विधानसभा चुनाव और जल्द सुधरेगी कश्मीर की स्थिति। कश्मीर वासियों का भविष्य जो है वो अब सुधरेगा, विकास होगा और इसका ये कहा है हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने और इस खबर को जागरण ने प्रमुखता से पहले पन्ने पर उठाया है। इस खबर के जस्ट नीचे जिस खबर को जगह मिली है, तीन लोगों को जिंदा जलाने के मामले में 22 को उम्र कैद, लोहरदगा के अपर जिला व सत्र न्यायाधीश ने सुनाया ये फैसला। बड़ी खबर है। इस फैसले के बाद कहीं ना कहीं आम लोगों को जो है वो कोर्ट पे विश्वास हो गया है कि गलत करने वालों के साथ सज़ा कानून ज़रूर देगा। 22 को उम्र कैद मिली है, 22 लोगों को अंधविश्वास के साय में तीन लोगों को घर में बंद करके जिंदा जला दिया गया था और इस खबर को जगह मिली है जागरण के पहले पन्ने पे और इसके साथ ही लोगों का विश्वास जो है एक बार फिर से कायम हो गया है कोर्ट पे और लोगों को विश्वास है कि अगर उन्हें इंसाफ चाहिए तो उनका जो इंसाफ है वो उन्हें कोर्ट से ही मिलेगा। रुख करेंगे हम अगले पन्ने का और देखेंगे कि जागरण ने दूसरे पन्ने पे किस खबर को जगह दी है। तो आपको बता दें कि आधे शहर में आज पानी की सप्लाई नहीं, रुक्का डैम में इंटरकनेक्शन का काम पूरा, लेकिन वीसीबी में फ्लॉट के कारण नहीं चल सके मोटर। इस खबर को जागरण ने दूसरे पन्ने पे जगह दी है। आधे शहर में आज पानी की सप्लाई नहीं, शहर में लगातार तीसरे दिन भी पानी की किल्लत बरकरार रहेगी। इसके साथ ही आधी से अधिक आबादी को शुक्रवार को भी सप्लाई पानी नहीं मिल सकेगा। इसका कारण है कि इन क्षेत्रों में पानी देने वाले रुक्के डैम के पुराने प्लांट से गुरुवार रात 10 बजे तक सप्लाई शुरू नहीं हो सकी थी, जिसकी वजह से आधे शहर को आज पानी की सप्लाई नहीं होगी। इस खबर को जागरण ने दूसरे पन्ने पे जगह दी है। इसके साथ ही जिस खबर को जगह मिली है, एटीएम कार्ड का नंबर पूछकर ली पैंतीस हजार की ठगी। साइबर क्राइम जो है वो दिनों दिन बढ़ता जा रहा है। राजधानी रांची के कई ऐसे लोग हैं जो ठगी का शिकार हो रहे हैं। एटीएम कार्ड का नंबर पूछकर लोगों से ठगी की जा रही है। और आपको बता दें कि बरियातू थाने में मोराबादी के हरिहर सिंह रोड निवासी माइकल विक्टर ने अज्ञात साइबर अपराधियों के खिलाफ पैंतीस हज़ार रुपये की ठगी को लेकर के मामला दर्ज कराया है और पुलिस से जल्द से जल्द उनकी खोज करने की बात कही है और इस खबर को जगह मिली है जागरण के दूसरे पन्ने पे। आप देख सकते हैं। हम रुख करेंगे दैनिक भास्कर का और देखेंगे कि भास्कर ने किस खबर को प्रमुखता से उठाया है। तो आपको बता दें कि भास्कर ने जिस खबर को जगह दी है, काम से बचने का सबसे अनोखा बहाना, 16 ट्रेन ड्राइवरों ने ऑपरेशन कर आंखें कमजोर करवा ली ताकि बाबू का काम मिल जाए और 30% सैलरी भी बढ़ जाए। अनोखी खबर है, भास्कर ने प्रमुखता से उठाया है। यूं तो ऑफिस में हम सब जानते हैं कि काम से बचने का बहाना तो शायद हर कर्मचारी कभी ना कभी बनाता ही है, लेकिन रेलवे के ट्रेन ड्राइवरों का बहाना शायद सबसे अनोखा है। आप समझ सकते हैं कि 16 ट्रेन ड्राइवरों ने जब 5 से 7 साल पहले नौकरी शुरू की थी तो मेडिकल जांच में उनकी आंखों की रोशनी बिल्कुल ठीक थी, मगर अब हुई मेडिकल जांच में सबकी दृष्टि थोड़ी कमजोर पाई गई और रेलवे ने सभी को ऑपरेशन ड्यूटी से हटाया, ऑपरेशनल ड्यूटी से हटाया, थमाई मेजर चार्जशीट विभाग ने शुरू की उच्च स्तरीय जांच। और इस खबर को भास्कर ने जगह दी है, अपने पहले पन्ने पे प्रमुखता से उठाया है और इस खबर को जगह दी है। इस खबर के नीचे जिस खबर को जगह मिली है, आप देख सकते हैं कि दुनिया भर के निवेशक कश्मीर आए, युवाओं का वर्तमान सुधरेगा, भविष्य संवरेगा, मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का राष्ट्र को संबोधन, उन्होंने दुनिया भर के निवेशकों से कश्मीर आने का न्योता दिया है और कहा है कि आए, निवेश करें और सुधारें कश्मीर के लोगों की ज़िंदगी। इस खबर को प्रमुखता से भास्कर ने अपने पहले पन्ने पे जगह दी है। इसके साथ ही जिस खबर को जगह मिली है, आप देख सकते हैं, डायन बिसाई के शक में तीन को जिंदा जलाने वाले 22 लोगों को उम्र कैद। इस खबर को भी भास्कर ने जगह दी है अपने पहले पन्ने पे। हम देखेंगे कि भास्कर के दूसरे नंबर पेज पे किस खबर को जगह मिली है, तो हम आपको बता दें कि भास्कर ने अपने दूसरे पन्ने पे जिस खबर को जगह दी है, डिजिटल लॉकर से स्टूडेंट्स खुद निकाल सकेंगे सर्टिफिकेट। आप देख सकते हैं यूनिवर्सिटी और बोर्ड एग्जाम में पास आउट स्टूडेंट्स के लिए अच्छी खबर है। अब आने वाले दिनों में स्टूडेंट्स को सर्टिफिकेट के लिए यूनिवर्सिटी या बोर्ड के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे। डिजिटल लॉकर से स्टूडेंट्स खुद निकाल सकेंगे अपने सर्टिफिकेट। इस खबर को भास्कर ने अपने दूसरे पन्ने पे जगह दी है, आप देख सकते हैं। इसके साथ ही इस खबर के नीचे जिस खबर को जगह मिली है, जिस कस्तूरबा स्कूल का रिजल्ट 50 प्रतिशत से कम, हटाई जाएंगी टीचर्स। बड़ी खबर है, कस्तूरबा स्कूल के अगर विद्यार्थियों का जो रिजल्ट है वो 50 प्रतिशत से कम होगा तो ऐसे स्कूल की टीचर्स को हटाया जाएगा। राज्य के जिन कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के मैट्रिक का और इंटर का रिजल्ट 50 प्रतिशत से कम हुआ, वहाँ के शिक्षिकाओं को हटाया जाएगा। और इस खबर को जाग भास्कर ने अपने दूसरे पन्ने पे जगह दी है। अगर छात्रों का जो रिजल्ट है वो 50 प्रतिशत से कम होता है तो ऐसे स्कूल की टीचर्स को स्कूल से हटाया जाएगा। भास्कर ने इस खबर को जगह दी है दूसरे पन्ने पे। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए सन्मार्ग लाइव को सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाना ना भूलें।